राधे राधे एवरीवन, जय सिया राम दोस्तों। आज मैं आपको दशहरा पूजन की बहुत ही सरल पूजा विधि बताने वाली हूँ। अश्विन यानी कि कुआर मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को दशहरा का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन दशहरा पूजता है। नवरात्रि के नौ दिन पूरे होने के बाद में जो दसवां दिन होता है, जिस दिन दुर्गा विसर्जन, सांझी का विसर्जन भी किया जाता है, उस दिन दशहरा पूजता है। सुबह के समय ये पूजा की जाती है। आप आठ नौ बजे दस बजे तक इस पूजन को कर सकते हैं और अभिजीत मुहूर्त में भी आप इस पूजन को कर सकते हैं। साथ में देखिए, ये पूजा जो है ज़्यादातर ज़मीन में की जाती है। परिवार के सभी सदस्य, जैसे गोवर्धन पूजा होती है, सभी साथ मिलकर के इस पूजन को करते हैं। तो ज़मीन में जहाँ पर भी आप इस पूजन को कर रहे हैं वहाँ पर आप साफ़ कर लें, शुद्ध कर लें। आप चाहें तो वहाँ पे लीप सकते हैं, चाहे तो गाय के गोबर से लीप लें, चाहे हल्दी से, लाल मिट्टी से, गेरू से भी आप लीप करके ऐसे चौक मांडना होता है, यानी कि दशहरा मांडा जाता है, एक आकृति बनाई जाती है दशहरा जैसी। तो यहाँ पर आटे से ये बनाई जाती है। आप गेहूं का या चावल का आटा ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर हल्दी से लीपा है, थोड़ा सा पानी डाल लिया है हल्दी के अंदर और उसके बाद में मैं गेहूं के आटे से ऐसे दशहरा मांड रही हूँ। तो यहाँ पर आप बना लेंगे, जैसा भी आपको आता नहीं आता है तो बिना इस तरीके से आप बनाए भी पूजन कर सकते हैं। उसका वीडियो मैंने रिसेंटली अपलोड किया है, आप देख सकते हैं। तो देखिए हमने दशहरा मांड लिया है, इस तरीके की आकृति बनाई जाती है दशहरा पूजन में। और उसके बाद में गाय का गोबर मिल जाता है तो वो ठीक है, नहीं तो जो भी गोबर मिल जाता है उसकी छोटी छोटी सी ऐसी थेपड़ी बना के रखी जाती है, दस रखी जाती हैं। ये अगर आपको देखिए गोबर नहीं मिल पा रहा है तो यहाँ पर आप गेहूँ के आटे को गूँथ करके भी दस लोई बना करके भी रख सकते हैं। बाद में उन लोइयों को आप गौ माता को खिला सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं एक के ऊपर एक रख रही हूँ, यानी कि ये दस हैं तो एक के ऊपर एक रख दूँगी पाँच जगह, तो ये पूरी दस हो जाएंगी। तो ये जो दस थेपड़ी हैं इनका हम पूजन करेंगे। तो दस थेपड़ियाँ हमने यहाँ पर रख दी हैं और इसके बाद में देखिए ऐसे कुल्लो भरी जाती हैं। कुल्हो यानी कि इसे कुंडारे भी बोलते हैं कहीं कहीं पर, और इसे हम छोटे छोटे मिट्टी के कलश होते हैं ना, ये वो होती है हांडी जैसी, कुम्हार के यहाँ पर मिल जाती हैं। दशहरा वाले दिन या एक एक आध दिन पहले तो गली में भी बेचने वाले घूमते रहते हैं, आप ले सकते हैं। दस ली जाती हैं ये, उसके कंठ में, गले में मौली कलावा बांधा जाता है और उसको टीक लिया जाता है, उसके अंदर खील भर के बताशे रखे जाते हैं। तो दस कुल्लो हमने ऐसे दशहरे के ऊपर रख दिए। उसके बाद में हाथ में जल लेकर के ऐसे हम स्नान का भाव करा देते हैं। आप फूल की मदद से भी स्नान करा सकते हैं। उसके बाद में हम एक दीपक बनाते हैं। ऐसे हम चौक के ऊपर पूर जो चौक पूरा है उसके पास रख करके दीपक हम जला देते हैं। आप धूप भी यहाँ पर जला सकते हैं। और उसके बाद में जो हमने दस थेपड़ियाँ बनाई ना, तो दसों को हम ऐसे टीका करते हैं। आप चंदन से, रोली से टीका करें और परिवार के सभी सदस्यों को चारों ओर बैठ करके दशहरा पूजना चाहिए। बच्चे और सभी बड़े मिलकर के दशहरा पूजें। विजय तिलक किया जाता है आज के दिन और हाथ पे रक्षा सूत्र यानी कि कलावा जरूर बांधा जाता है। अस्त्र शस्त्र की भी आज के दिन पूजा की जाती है। अपने पुस्तकों की, पेन की पूजा ज़रूर करें आज के दिन यहाँ पर रख करके। और उसके बाद में जो हमारे नवरात्रि के जो न्यौरते होते हैं ना, जो खेतरी होती है जिसे हम वाटिका भी कहते हैं, ज्वारे भी कहते हैं, उन्हें निकाल करके हम ऐसे यहाँ पर अर्पित कर देते हैं। खील का भोग लगा देंगे, उसके बाद में यहाँ पर बताशे का भोग लगाएंगे। कुछ दक्षिणा ज़रूर रखते हैं पूजा में। आप यहाँ पर लड्डू का भोग लगा सकते हैं, पूड़ी पकवान बनाए हो, हलवा खीर आदि बनाए उसका भी भोग लगा सकते हैं। हमारे यहाँ पर तो दाल चावल और साथ में घी का यानी कि लौकी का रायते का भोग ज़रूर लगाया जाता है और लड्डू का भोग। तो आप ऐसे उसके बाद में जल अर्पित कर दें, सभी को जल पिला देंगे। उसके बाद में हम यहाँ से आरती कर देंगे। आरती यहाँ पर देखिए आप भगवान श्री रामचंद्र जी की आरती कह सकते हैं और राम जी का कोई भी आपको मंत्र आता हो, नहीं तो राम जी का नाम का संकीर्तन आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद में देखिए जब हमारा पूजन हो जाता है ना, उसके बाद में परिक्रमाएं करते हैं। परिवार के सभी सदस्य परिक्रमाएं करते हैं और उसके बाद में बच्चे काशी पढ़ने भी जाते हैं। एक रिवाज होता है। तो हम इस पूजन को क्योंकि दिन में करते हैं तो जो लोटा है इसको आप सूर्य को अर्घ्य दे सकते हैं और ये जो हमने कुल्लो भरी है ना, इनको प्रसाद के रूप में सभी में बांट देते हैं। और जो थेपड़ियाँ बनाई हैं गोबर की, इन्हें सुखा करके आप पूजा में, हवन में आप यूज़ कर सकते हैं। कहीं कहीं पर ये देवउठनी एकादशी वाले दिन सारी जला दी जाती हैं और प्रसाद जितना भी हमने अर्पित करा है उसे आप यहाँ पर सभी को बांट दें और दक्षिणा आप बच्चों में बांट दें। और बहनें जो ये ज्वारे होते हैं ना नवरात्रों वाले, सभी अपने भाइयों को तिलक करके भाइयों के कानों पे रखती हैं और फिर उन्हें शगुन भी दिया जाता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम सबसे पहले ज़रूर लिख देना। फ्रेंड्स, भगवान श्री रामचंद्र जी का आशीर्वाद आप पर और आपके परिवार पर सदैव बना रहे। श्री रामचंद्र जी का पूजन कैसे किया जाता है, विजयदशमी का पूजन कैसे किया जाता है, शमी वृक्ष का पूजन, अपराजिता का पूजन कैसे किया जाता है, जया विजया का पूजन कैसे किया जाता है, इसकी बहुत ही डिटेल्ड वीडियो है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को ज़रूर देखना, बहुत ही महत्वपूर्ण वो वीडियो है। जय श्री राम।